अभी अभी आपको बताया कि वृश्चिक लगन है और जुपिटर, मून और राहु इकट्ठे हैं और भी बहुत सारे प्लैनेट्स की पोजीशन ऐसे है।
हम्म।
सूर्य तुला राशि में नीच का है, मरकरी वहाँ पे है, तो बारहवां घर भी खराब हो गया।
हम्म।
Mental stress, over thinking, negative thoughts और बहुत ज्यादा सोचना, विचार करना, डिप्रेशन में चले जाना और सेंटिमेंटल हो जाना, किसी भी बात को प्रैक्टिकल ना बात मानना, जिद्दी बन जाना, गुस्सा आना, ये सब स्वाभाविक हो रहा है आपके साथ।
हम्म। हम्म। बिल्कुल हो रहा है सर।
अब सूर्य तुला राशि में नीच का है तो नींद की भी प्रॉब्लम आ सकती है। स्टमक ट्रबल, हाँ स्टमक ट्रबल, गैस, एसिडिटी वैसे तो कम नजर आ रही है, थोड़ी बहुत ही हो सकती है, पर नींद की प्रॉब्लम ज्यादा आ रही है।
आती है सर।
आँखों से रिलेटेड भी कोई ना कोई चीज कभी ना कभी होगी आपको।
अच्छा।
तो वैसे अभी नींद की प्रॉब्लम ज्यादा आ रही है और अ, ये आपका स्टमक के अंदर कोई लिवर वगैरह सब टेस्ट ठीक करवाया क्या? थोड़ा बहुत दिखता है मेरे को।
सर सूजन आई हुई लिवर में और कॉन्स्टिपेशन की बहुत ज्यादा दिक्कत रहती है।
हाँ, अब मेरे को बताओ मुझे कहाँ से पता चल गया भाई मेरे, ये तो दुनिया में कोई बता ही नहीं सकता आपको जो मैंने बता दिया आपको।
हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल सर। जी।
हम्म, लिवर के अंदर ही मैंने बात बोली और आपने कंफर्म करी, और इससे पहले आपने मुझे जिंदगी में कभी कॉल नहीं किया, ना कभी बात करी, ना ही आप पहली बार आए हो।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
हेल्थ के अंदर वैसे कोई दिक्कत नहीं आएगी। पहले दशा पीरियड देखो किसकी चल रही है।
हम्म।
अभी आपकी वीनस की दशा चल रही है, 2015 से आपका वीनस चल रहा है।
हम्म।
वीनस के अंदर वीनस निकल गया, वीनस के अंदर सन निकल गया, मून निकल गया, मार्स निकल गया। तो पहले इनके बारे में बात कर लेते हैं। मून, मार्स और सन जो सा है मेंटल स्ट्रेस बहुत ज्यादा देता है।
हम्म। हम्म।
वैसे हेल्थ में कोई बड़ी दिक्कत नहीं आएगी, जिंदगी में भी कभी भी हेल्थ ठीक रहेगी। बस लीवर के अंदर सूजन है फैट्स की वजह से, फूड हैबिट्स बहुत ज्यादा खराब है।
हम्म।
जुपिटर राहु के साथ बैठ गया तो काफा दोष आ जाता है, वेट बढ़ता है बॉडी का और फूड हैबिट्स खराब हो जाती है, कंट्रोल नहीं कर पाता ऐसा इंसान तो मोटापे की तरफ भागता है, मतलब बहुत ज्यादा।
जी।
आगे आपको शुगर का भी ध्यान रखना है, डायबिटीज का, ब्लड प्रेशर का, ये दोनों चीजें आपको हो सकती हैं।
सर ब्लड प्रेशर की तो गोलियाँ चल रही हैं।
फिर अब मेरे को बताओ, आपकी ये सारी बीमारी ढूंढ दी मैंने आपके इसके अंदर।
हाँ।
दुनिया में कोई भी इतना क्लियर नहीं होगा जितना मैं ये ये मैं मैं नहीं हूँ, हमारा तजुर्बा है, हमारे दादाजी भी Astrologer थे, ऊपर से ये नाड़ी एस्ट्रोलॉजी है जो ये सारी चीजें बताती हैं। अब हम करियर पे आ जाते हैं। क्वेश्चन आपके दो हैं, करियर से लेकर के मैरिज से लेकर के ये सारी चीजें मुझे कहीं गड़बड़ नजर आ रही हैं।
बिल्कुल सर, बिल्कुल एकदम सही कह रहे हैं।
<laughs> बोलने की जरूरत नहीं पड़ेगी मेरे को, क्वेश्चन बताने की जरूरत नहीं पड़ती।
एकदम सही।
आप वीडियो में, मैं आपका ये वीडियो डाल दूँ, उसके अंदर फोटो चेहरा छुपा दूँगा चाहे, अगर आपको लगता है।
नहीं नहीं, बिल्कुल डाल दो ना, चेहरे चेहरे एक साथ डाल दो।
चलो ठीक है, आपकी मंजूरी की जरूरत होती है, आप ये देख लेना वीडियो, कल ही मैं डाल दूँगा, परसों ये वाला सारा आपका आ जाएगा, ताकि आप अपने कुंडली को बार बार देखते रहिए।
ठीक है।
और देखो बिल्कुल रियलिटी पे हम बिल्कुल सटीक बात करते हैं, इसे ही तजुर्बा बोलते हैं बेटे।
हम्म,
बड़ी उम्र होगी मेरी भी, ठीक है ना, पचास साल से अबव हूँ मैं, और इसके अंदर जो तजुर्बा है हमारा उसमें आपकी ये सारी बातें सामने आ रही हैं। अब हम करियर के बारे में बात करेंगे, मैरिज का भी क्वेश्चन है। देखो करियर के अंदर स्लो बहुत चल रहा है, पैसों की दिक्कत आ रही है, इनकम उतनी है नहीं है। फिफ्थ का टेंथ का लॉर्ड सूर्य है और सूर्य आपका तुला राशि में नीच का है और बुध भी है, तो बिजनेस आता है यहाँ पे कोई ना कोई
अच्छा ओके।
बिजनेस भी आता है, बैंकिंग, बीटेक, एमटेक नहीं, बीटेक एमटेक नहीं, बिजनेस आता है, फूड, क्लॉथ, मर्चेंट, ट्रेडिंग और बैंकिंग।
बिजनेस करना चाहिए।
फिर आपका जॉब भी आ, आ सकता है, जॉब भी आ सकता है। तो इसमें से क्या क्या आपका जॉब कर रहे हो ना आप?
जॉब तो कर ही रहा हूँ सर। जॉब कर रहा हूँ सर।
बस फिर मैंने आपको क्या बोला, बिजनेस का दिल करता है आपका करने को?
हाँ बिल्कुल करता है सर।
तो फिर वो सारी बातें आ गई ना, बिजनेस भी आ रहा है, जॉब भी आ रहा है।
इच्छा होती है और मेरा मन भी है।
हाँ बोलो बोलो।
मेरा मन भी है सर बिजनेस करने का, तो यही मतलब मेरा था आपसे मैंने बात की ना।
आपकी आवाज नहीं आ रही, आपकी आवाज थोड़ा क्लियर नहीं है बेटे, थोड़ा क्लियरली क्लियरली बोलो, क्या कहना चाह रहे हो?
अ, मैं ये कहना चाह रहा हूँ, सर क्लियर आ रही सर?
हाँ हाँ, थोड़ा ऊँचा बोलिए।
ये अ, मैं यही अ, इसीलिए कंसल्टेशन लिया है कि मैं आपसे ये पूछना चाह रहा था कि बिजनेस करूँ या फिर जॉब में रहने दूँ। बिजनेस करो तो फिर मैं किस चीज।
यार मेरी बात सुनो, ये क्वेश्चन का आंसर मैं आपको बाद में दूँगा, पहले बातें समझ लो, प्लेनेट को समझो कि वो पॉजिटिव है या नेगेटिव है।
ठीक है सर।
अगर प्लेनेट नेगेटिव है, पैसे देने वाला प्लेनेट ही नहीं है, तो आप बिजनेस करो, जॉब करो, जूता बेचो, आप क्लॉथ का काम करो, फूड का काम करो, प्लेनेट ही जब पैसा नहीं देने वाला होगा तो कहाँ से दे देगा पैसा, मुझे बताओ।
हम्म, हम्म,
ये जितने भी एस्ट्रोलॉजर्स हैं, ये लोग कहते हैं कि आप कपड़े का काम छोड़ो, ये वाला काम कर लो, वो वाला काम कर लो, इसको छोड़ो उसको कर लो। अरे मैं ये कहता हूँ कि भाई आप ऐसे astrologer को तो बिल्कुल भी मत मानो जो आपका नुकसान कर रहा है। अब मानो आपका वीनस जिसकी दशा चल रही है और आपकी शनि की भी साढ़े साती चल रही है, वीनस जोन सा है, राहु, वीनस चल रहा है आपका 2015 से। पहले तो वीनस को देखेंगे, फिर अंदर कौन सा प्लेनेट चल रहा है, राहु चल रहा है, इसको देखेंगे, ये दोनों पॉजिटिव हैं या नहीं है। अब आपका वीनस पॉजिटिव नहीं आता है, नेगेटिव भी नहीं आता, पॉजिटिव भी नहीं आता, एवरेज भी नहीं आता, न्यूट्रल है, पैसा देने वाला प्लेनेट नहीं है। इसमें दो, सात, दस और ग्यारह नंबर नहीं है। जहाँ जहाँ ग्यारह नंबर है, ये हाउस नंबर ग्यारह होता है बेटे, इसकी कैलकुलेशन होती है। ये ग्यारहवां घर जहाँ होगा वो पैसा देगा, पर छह आठ बारह नहीं होना चाहिए, पाँच आठ बारह नहीं होना चाहिए।
हाँ
पाँच आठ बारह क्या है, पाँच आठ और बारह, छह, आठ और बारह, ये सारे हाउसेस बहुत ज्यादा खराब होते हैं आपके इसके लिए, इनकम के लिए। आप कभी भी गूगल कर लेना, छह, आठ और बारह घर पढ़ लेना किस चीज के लिए सबसे बड़ी टांग अड़ाने वाले हाउसेस हैं। पाँच, आठ, बारह भी सबसे बड़ी हिंड्रेंस पैदा करते हैं आपके। ना यहाँ पाँच आठ बारह है, ना छह आठ बारह है, पर आपके कोई भी प्लेनेट के अंदर कोई भी पैसा इनकम देने वाला वो नहीं है। तो इसके अंदर जितने भी प्लेनेट आते हैं उनके अंदर वो प्लेनेट्स के अंदर ग्यारह नंबर आता है, पर वीनस में नहीं है। जो मेन प्लेनेट है उसके अंदर ही नहीं है, समझ रहे हो? अब उसके अंदर राहु चल रहा है, राहु की कंडीशन देखो, इसमें टू सेवन इलेवन हाउसेज हैं। Eleven house is the main house which will give money, पर इसके साथ पाँच छह बारह भी हैं, तो टांग भी अड़ा रहे हैं, ठीक है कि नहीं? पैसा दे भी रहे हैं और ले भी रहे हैं, सौ रुपए आते हैं, सौ रुपए चले जाते हैं।
ठीक है।
सेविंग्स बिल्कुल भी नहीं है, लाख से नीचे ही रही होगी पेमेंट जब भी रही होगी महीने की आपकी।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
पीरियड जो साइकिल है पचास साठ सत्तर अस्सी यहीं पे ही घूमता रहता है।
बिल्कुल बिल्कुल सर, एकदम करेक्ट
तो फिर जब जो बंदा आपकी यार सैलरियाँ तक गिन रहा है तो फिर आपको रह क्या गया? अभी तक तो आपने मेरे को अपने प्यारे चेहरे से कुछ बताया ही नहीं, सारा कुछ ही मैं बता रहा हूँ। आपने तो अभी तक एक शब्द नहीं बोला। असली Astrologer वही होता है जो आपकी कुंडली में ना आपकी बीमारियों को ढूंढ ले। वो Astrologer नहीं होता कि चलो बताइए जी आपका क्या क्वेश्चन। अरे भाई क्वेश्चन ही अगर वो बता देगा तो तू क्या कर रहा है, तूने क्या किया उसके लिए, तूने क्या ढूंढा फिर उसकी कुंडली में? तो मैंने तो आपकी कुंडली के अंदर सारी बात बता दी कि आपकी सैलरी भी यहाँ पे घूमती है, ठीक है। अब वीनस और राहु चल रहे हैं, देखो वीनस कितना लंबा है आपका, अब ये 2035 तक जाएगा, 10 साल पड़े हैं, ठीक है। उसके अंदर राहु के अंदर जुपिटर, सैटर्न, मरकरी, केतु आते हैं। राहु की स्टोरी बता दी मैंने, तो जुपिटर भी आपका सेम है पर थोड़ा सा बेटर है। जहां आप साठ हजार कमा रहे हो तो जुपिटर में सत्तर आ जाएँगे, ये बेटर है। इसके अंदर भी वैसा ही होगा, सत्तर की जगह अस्सी आ जाएँगे, आठ दस हजार रुपए का इंक्रीमेंट है। तो मरकरी में भी ग्यारह नंबर है। आपके ग्यारह हाउस ऑलमोस्ट हर प्लेनेट में है, पर यार खाली चंद्रमा को छोड़ के बाकी हर प्लेनेट में आपके छह आठ बारह भी है। चंद्रमा और जुपिटर ये दोनों प्लेनेट आपके बहुत ज्यादा स्ट्रांग है, ठीक है। अब सूर्य के अंदर भी ग्यारह नंबर है, पर यहाँ पे जो वैदिक चार्ट वाले हैं वो तो यही कहेंगे सूर्य नीच का, तुला राशि में नीच का होता है तो सूर्य आएगा आपको डुबो देगा। बारहवां घर हॉस्पिटल्स का है, डॉक्टर्स का है, नींद का है और एक्सपेंडिचर्स का है, तो सौ रुपए आएँगे सौ रुपए चले जाएँगे। पर सूर्य की कैलकुलेशन नाड़ी में बहुत ज्यादा क्लियर आती है, पैसा देने वाला प्लेनेट है, पर देगा ज़रूर, पर वीनस की दशा जाने दो, सूर्य का आएगा पैंतीस में तो फिर थोड़ा सा बेटर है, ठीक है कि नहीं? वीनस से बेटर है।
ठीक है।
तो जहाँ सत, पर आप ऑल ओवर अगर आप, मैं आपको बताऊँ, one lakh one one fifty तक पहुँच सकते हो ज़्यादा से ज़्यादा, मैक्सिमम।
अच्छा।
इतनी कुंडली आपकी है, पर चिंता ना करो मेरे भाई, हम लोग किस लिए बैठे हैं, अभी आपको सारी चीज़ बता रहे हैं कि इसको कैसे राइज करना है, ठीक है कि नहीं? तो ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई कि आपके सारे प्लैनेट्स में चंद्रमा की दशा अगर आएगी तो बहुत स्ट्रांग है, जुपिटर की दशा आएगी तो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, क्योंकि वो दोनों प्लेनेट किसी भी, अब ये सन के आगे चंद्र मून आपका 2041 में आना है, तो तब तक वेट थोड़ा ना करोगे आप कि मेरे प्लेनेट ये 10 साल के लिए आना है, 41 से लेके 51 तक। अंदर जितनी भी अंतरदशाएँ हैं वो भी पैसा देंगी, पर बेटर होगा क्योंकि वीनस में 11 नंबर नहीं है, तो वो कमजोर आपको 50% का जो रिजल्ट है वो नहीं मिल रहा है वीनस से। बाकी जो पैसे मिल रहे हैं आपको बाकी के प्लैनेट्स की वजह से मिल रहे हैं, क्योंकि उनके अंदर इलेवेंथ हाउस है, तो 50% वो अपना दे रहे हैं, पर उसके अंदर पाँच आठ बारह है तो दस बीस परसेंट वो भी निकाल रहे हैं, तो मूल कुल मिला के सौ में से तीस परसेंट मिल रहे हैं आपको पैसे, समझ रहे हो? तीस परसेंट आपकी कुंडली बहुत ज्यादा पॉजिटिव है। ये देखो इनके कुंडली में छह आठ बारह ज्यादा होता है, तो आपकी कुंडली में देख लीजिए हर जगह छह आठ बारह है, ग्यारह नंबर भी है आपकी। मेरे से तो बहुत अच्छी है कुंडली, मेरे को तो बिल्कुल भी पैसा नहीं आता था, मेरे तो ग्यारह नंबर ही नहीं है कहीं पे, ठीक है कि नहीं? पर आप में और मेरे में एक फर्क है, मेरे में पाँच आठ बारह भी है और मेरे पास ग्यारह नंबर भी नहीं है, आपके पास ग्यारह है, तो आपको सारी उम्र एक चीज की मैं गारंटी देता हूं कि सारी उम्र एक लाख तक पैसा आता रहेगा। अगर आप सेटिस्फाइड हो तो किसी ट्रीटमेंट की जरूरत नहीं है, आप ऐसे ही रहो अगर आप संतुष्ट हो। पर अगर आग लगी हुई है कि मेरे को भी करोड़पति बनना है, मेरे को भी बहुत कुछ करना है, तो मेरे फॉर्मूला, मेरे जो ट्रीटमेंट्स हैं उनको फॉलो कीजिए। पर कई लोग सेटिस्फाइड होते हैं कि भाई मैं सर खुश हूँ इसमें, तो मुझे नहीं चाहिए, तो वो आपके ऊपर है, ठीक है?
सर मैं कुछ नहीं हूँ, मेरे को चाहिए।
पैसे तो आपको आते रहेंगे, ये आप आज को लिख के दे रहा हूं मैं आपको। सुनिए कि ये कोई जोर जबरदस्ती नहीं होती। देखो मैं एक पढ़ा लिखा इंसान हूँ, कोई वो जो होते हैं ना, आपने देखा होगा तांत्रिक ये वो बाबा बूबा, मैं वो नहीं हूँ। मैं एक पढ़ा लिखा इंसान हूँ और एक लॉयर भी हूँ, तो मैं इस देश के कानून को अच्छी तरीके से जानता हूँ। मैं चाहता हूँ कि जो भी फैसला लेना है आपने अपनी मर्जी से लेना है, मेरे कहने पे मत ना मत नहीं लेना। और आप 18 साल से अबव भी हो यार, बच्चे तो हो नहीं हो आप, है ना?
तो आपका फैसला होगा, मेरा कोई फैसला नहीं है। ये रिकॉर्डिंग में नहीं डालूँगा मैं, क्योंकि ये चीजें हम नहीं डालते हैं रिकॉर्डिंग में, इसको काट दूँगा मैं, बाकी सारी चीजें एडिट करके डाल दूँगा, पर ये चीजें नहीं डाल दूँगा। ये चीजें हमारे रिकॉर्ड के लिए होती हैं कि चलो मैंने अपनी तरफ से आपको एक चीज बताई। मैं तो डॉक्टर हूँ, प्रिस्क्राइब कर सकता हूँ, सारी समझ आपकी है, कंसेंट आपकी है। अब मैं आपको, अगर मैं आपको बताऊँ कि चलो पहले दूसरे बारे में भी बात कर ले, मैरिज के अंदर भी दिक्कत आ रही है कहीं ना कहीं। बोलो सर, आवाज नहीं आ रही आपकी।
एक मिनट, मैं ब्लूटूथ डिस्कनेक्ट कर।
क्या हुआ
अभी आ रही है सर आवाज?
यार? पहले क्यों नहीं आपने आवाज बोली? इतनी प्यारी खूबसूरत आवाज है यार तुम्हारी, ऐसे क्यों नहीं बोला पहले आपने? हैं जुनैद भाई, बोलिए।
अभी आ रही है सर आवाज?
अब तो बहुत प्यारी आवाज आ रही है आपकी।
एक्चुअली क्या नेटवर्क पे नहीं था।
अब मैं बोलूं कि भाई मैरिज में भी दिक्कत आ रही है क्या? मैरिज फिक्सेशन के अंदर दिक्कत आ रही है आपकी? हाँ जी,
आ रही है सर।
बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है।
हेलो।
नीला इससे कोई लेना देना नहीं है। सेवंथ हाउस अच्छा होना चाहिए। सेवंथ का लॉर्ड आपका वीनस है, सैटर्न के साथ बैठा है पर वृश्चिक राशि में। और नीचे भी देखिए सारा वन सिक्स टेन भरा पड़ा है आपकी कुंडली में, देख रहे हो आप? मैरिज के कौन कौन से हाउसेस हैं? टू, सेवन और इलेवन। टू फॉर फैमिली, ये मनी के लिए भी होता है, फैमिली के लिए भी होता है। सेवन आपके स्पाउस के लिए भी होता है और बिजनेस के लिए भी होता है और पार्टनरशिप के लिए भी होता है। और इलेवन हमेशा सबका गेन। अगर बच्चे का देखें तो पांच ग्यारह, पांच बच्चे का है, ग्यारह उसका गेन है। तो ग्यारह हर किसी के साथ जुड़ के बेनिफिट्स देता है। तो दो, सात और ग्यारह ये हाउसेस होते हैं मैरिज के लिए, जो आपके हाउसेस कंप्लीट नहीं है, कहीं पे भी नहीं है। इसके अंदर दिक्कत है, मैं बोल रहा हूँ दिक्कत है, दिक्कत।
हाँ दिक्कत है सर, फैमिली से रिलेटेड।
हाँ, मैरिज की कॉम्पेटेबिलिटी नहीं है, डिवोर्स तक बात पहुंचनी पहुँच जाती है, मतलब कोई ज्यादा आपस में प्यार नहीं है। आपकी आवाज फिर बहुत ज्यादा कम आ रही है
सर एक्चुअली क्या है कि वाइफ की और मम्मी की बनती नहीं।
यार। आप,
वो एक्चुअली क्या है सर, वो ऑटोमेटिकली बार बार कनेक्ट हो रहा था।
आप तो बहुत अच्छी आवाज आ रही है मेरे भाई। अब मैं ये बोल रहा हूँ कि भाई मैरिज के अंदर, मैरिज के अंदर दिक्कत है कि नहीं?
जैसे है ना, मम्मी और मम्मी और वाइफ की बनती नहीं आपस में। हाँ है सर।
तो सर मैं भी तो वही बोल रहा हूँ, इतनी बोली वो तो सारी सही निकली, पर मैं ये भी बोल रहा हूँ कि मैरिज के अंदर दिक्कत आ रही है। इतनी देर से बोल रहा हूँ, बार बार बोल रहा हूँ कि मैरिज के अंदर दिक्कत आ रही है भाई, मैरिज के अंदर दिक्कत आ रही है।
आ रही है सर।
कॉम्पेटेबिलिटी कम है, चाहे मम्मी की वजह से लड़ाई हो चाहे डैडी की वजह से, पर मैरिज तो खराब हुई पड़ी है ना आपकी।
बिल्कुल बिल्कुल। मेरा कोई फॉरेन जॉब के चांसेस या बिजनेस के चांसेस है क्या?
यार देखो, मैंने आपको पहले ही बता दिया, प्लेनेट आपके जितने भी हैं वो एक लाख रुपए या डेढ़ लाख रुपए से ज्यादा नहीं दे सकते। तो बिजनेस करो या जॉब करो, पैसे उतने ही आएँगे आपको।
हम्म।